हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो के अंदर। आज के अपने इस वीडियो के अंदर हम लोग phylum echinodermata, जो कि हमारा एनिमल के अंदर ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन का नॉन कॉर्डेट का नाइन्थ फाइलम होता है, उसे हम कहते हैं echinodermata. उसी echinodermata के बारे में यहाँ पे हम लोग कुछ बातचीत करने वाले हैं और ये समझने वाले हैं कि echinodermata की क्या खासियत है और क्या इसके कैरेक्टरिस्टिक हैं। तो आइए जानते हैं फटाफट सोल्यूशन इसका कि अगर एग्जाम में हमारे ये क्वेश्चन आ जाता है तो इसके सोल्यूशन में हम लोग वहाँ पर क्या कुछ लिख सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट जो आप लोग को phylum echinodermata के बारे में लिखना है वो ये है कि echinodermata ऐसे एनिमल होते हैं जिनकी बॉडी के ऊपर स्पाइंस मौजूद होते हैं। स्पाइंस मतलब क्या होता है? स्पाइंस मतलब होता है कांटा। मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनकी बॉडी के ऊपर कांटा मौजूद होता है, और ये कांटा नॉर्मल कांटा नहीं है, ये है कैलकरस कांटा, ये कैलकरस स्पाइन है। अब यहाँ पे स्पाइन मतलब कांटा, तो कांटा तो कांटा, ये कैलकरस मतलब क्या होता है? कैलकरस का मतलब होता है कैल्शियम कार्बोनेट के द्वारा बना हुआ कांटा, और ये कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ कांटा हमारा जो phylum echinodermata होता है, हमारे phylum echinodermata के अंदर आए जाने वाले, पाए जाने वाले सभी एनिमल्स के अंदर ये पाया जाता है। यही मेन रीजन है कि जो हमारा phylum echinodermata है उसे हम echinodermata कहते क्यों हैं, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे ये कैलकरस स्पाइन मौजूद होते हैं। आप लोगों ने यहाँ पे फोटो में तो देख ही लिया होगा कैलकरस स्पाइन क्या होता है। तो यहाँ पे देख लीजिए, हमारे पास जानवर मौजूद है और जानवर की बॉडी के ऊपर यानी कि उसकी स्किन के ऊपर, उसकी खाल के ऊपर बहुत सारे कांटे मौजूद हैं, स्पाइंस मौजूद हैं, और वो सारे स्पाइन कैल्शियम कार्बोनेट के बनाए गए हैं, कैलकरस स्पाइन है वो सब। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये है कि ऐसे एनिमल जिनके पास कैलकरस स्पाइन होता है, यानी कि echinodermata phylum वाले एनिमल्स भाई खासकर ओशियंस में पाए जाते हैं, बोले तो समंदर के अंदर पाए जाते हैं। तो मैं यहाँ पे अब मान के चलता हूँ कि आप लोग को ये दो पॉइंट ऊपर के समझ में आ गए। एंड अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण बात अब जो आपको लिखना है वो ये है कि भाई ये जो हमारे एनिमल होते हैं जो कि phylum echinodermata के अंदर पाए जाते हैं, इनकी जो बॉडी होती है जब ये बड़े हो जाते हैं, सयान हो जाते हैं, मतलब एडल्ट हो जाते हैं, तो एडल्ट स्टेज में इनकी बॉडी वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है। अब ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब क्या होता है? देखिए जो हमारा एनिमल होता है, हमारे एनिमल के पूरे के पूरे बॉडी को बनने के लिए तीन जर्माइनल लेयर चाहिए होते हैं। एक होता है एक्टोडर्म, एक होता है मीजोडर्म, एक होता है एंडोडर्म। तो मीजोडर्म, एंडोडर्म, एक्टोडर्म, ये तीनों डर्म बोले तो ये तीनों लेयर जिस ऑर्गेनिज्म की बॉडी में मौजूद होते हैं उसे हम लोग कहते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल। तो ये जो हमारे एनिमल जो phylum echinodermata के अंदर आते हैं, इनकी बॉडी के अंदर ये तीनों लेयर मौजूद होते हैं, बोले तो एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म, ये तीनों डर्म मौजूद होते हैं, इसीलिए इसे हम कहते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल। उसके बाद यूसिलोमेट। यूसिलोमेट मतलब क्या होता है? बेसिकली सीलम मतलब होता है खाली जगह, मतलब फ्री स्पेस। फ्री स्पेस की जरूरत क्यों होती है? ताकि बॉडी के अंदर बहुत सारे ऑर्गन को भरा जा सके। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब यह है कि यूसिलोमेट मतलब भाई इनकी बॉडी के अंदर बहुत सारा खाली स्पेस मौजूद होता है, बहुत सारा फ्री स्पेस इनकी बॉडी के अंदर पाया जाता है, इसीलिए इसे हम लोग कहते हैं यूसिलोमेट। एंड रेडियल सिमेट्री आप लोग को मालूम है, जब मैंने सिमेट्री के बारे में पढ़ा था तो वहाँ बताया था रेडियल सिमेट्री मतलब ये ऐसे ऑर्गेनिज्म है, अगर आप इन्हें सेंटर से किसी भी एक्सिस में काटोगे तो ये, ये हमेशा ही हमेशा इक्वल पार्ट में डिवाइड होंगे।
आपकी स्क्रीन पे ही स्टार फिश पड़ा हुआ है। अगर इस स्टार फिश को मैं कहीं से भी काटूंगा, बशर्ते कि वो लाइन हमारा सेंटर से पास होना चाहिए, तब ये हमेशा ही इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा। और ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसे हम काटेंगे और वो हमेशा हमेशा सेम पार्ट में डिवाइड होगा, सेम टुकड़े में डिवाइड होगा, उसे हम कहते हैं कि वो रेडियल सिमेट्री दिखा देता है। लेकिन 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 ये तो बात हो गई अडल्ट स्टेज के बारे में। लेकिन यही जानवर जब हमारा लार्वा स्टेज में होता है, यानी कि जब ये बेबी होता है, जब ये बच्चा होता है, तब अगर आप इसे काटोगे तब वहां पे ये बायलेटरल सिमेट्री दिखाएगा। बायलेटरल सिमेट्री क्या होती है? बायलेटरल सिमेट्री एक ऐसे प्रकार की सिमेट्री होती है जिसमें हम एनिमल को अगर एक प्लेन से काटेंगे तब वहां पे वो हमें बराबर मतलब सिमिलैरिटी दिखाने वाला है, लेकिन अगर वहीं पे आप उसे दूसरे एक्सिस से काट दोगे, दूसरे प्लेन से काट दोगे, तब वहां पे वो हमें सिमिलैरिटी दिखाने वाला नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे अगर आप किसी इंसान को बीचों बीच खड़े खड़े फाड़ देते हैं तब वहाँ पे वो दो दोनों जो कटेंगे दोनों के अंदर एक हाथ, एक पाँव, आधा पेट, आधा मुंह का पार्ट, तो ऐसे दोनों के अंदर सेम सेम आएगा। लेकिन वहीं पे आप किसी इंसान को अगर हॉरिजॉन्टली काट देते हैं, उसका पेट से काट देते हैं, तो वो ऊपर का पार्ट अलग हो जाएगा, नीचे का पार्ट अलग हो जाएगा, नीचे पाँव वाला लेग पीस आ जाएगा और ऊपर उसकी मुंडी का वाला पार्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें सिमिलैरिटी नहीं दिखाई दी ना, मतलब हमें यहाँ पे सिमिलैरिटी खाली एक ही बार में दिखाई दी जब हमने इसको खड़े खड़े काटा था, यानी कि जब हमने इसको वर्टिकली काटा था, तो इसे हम कहते हैं बायलेटरल सिमेट्री। तो भाई ये जो हमारा phylum echinodermata के अंदर जानवर आने वाला है, ये जब लार्वा स्टेज में होता है तब यहाँ पे ये हमें बायलेटरल सिमेट्री को दिखाने वाला है। अब यहाँ पे सवाल आता है कि यार अगर ये जानवर है, मतलब अगर ये एनिमल है, तो एनिमल तो लोकोमोशन करते हैं, मतलब एक प्लेस से कहीं और भी जाते हैं ना, हिलते डुलते रहते हैं, ये कैसे अपना लोकोमोशन करता है, ये कैसे एक प्लेस से कहीं और जाता है? तो भाई इसके अंदर लोकोमोशन करने के लिए ट्यूब फीट नाम का एक ऑर्गन होता है जो मौजूद होता है। अब ऑर्गन कहीं और मौजूद नहीं होता, देखो इसके जो हाथ पाँव लगे हुए ना, फैले हुए हैं, इसी हाथ पाँव को हम लोग ट्यूब फीट कहते हैं। इसी का इस्तेमाल करके ये एक जगह से दूसरी जगह पर आता जाता रहता है। तो बस यार इतना छोटा सा इसका आंसर था। जैसे ही आप लोग ये तीन चार पॉइंट लिख देंगे वैसे ही आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। वैसे भी ये अगर क्वेश्चन आता है तो ये दो मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, इससे बड़ा क्वेश्चन नहीं आने वाला है। तो अगर आप चार पॉइंट लिखते हैं तो दो मार्क्स के लिए चार पॉइंट इनफ हो जाते हैं। वहाँ पे डायग्राम आपको बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। हाँ, लेकिन अगर आपका ज़्यादा मन हो रहा है, आप क्यूरियस हो रहे हो बनाने के डायग्राम, तो आप यहाँ पे कैलकेरियस स्पाइन, जो कि यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है स्पाइन, वो कांटे को आप बना के वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि ये स्पाइन होता है। तो बस यही कुछ बातें थी जो आप लोग को इस क्वेश्चन के आंसर में बतानी थी। एंड I hope आप लोग को क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया रहेगा। एंड अगर आप लोग को हमारे वीडियो से कुछ वैल्यू सीखने मिली है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करिए जिन्हें इस क्वेश्चन के आंसर को समझने में तकलीफ आ रही है, परेशानी आ रही है। अगर आप लोग कोई डाउट है, कोई सजेशन है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बता सकते हैं। एंड मेरी बात हमेशा याद रखिए, जब भी आप बायोलॉजी की स्टडी कर रहे होते हैं हमेशा कॉपी और कलम को लेकर बैठिए, खाली वीडियो देखने से फ़ायदा नहीं मिलेगा आपको। आप वीडियो देखते रहिए, साथ साथ में आप लोग लिखते भी रहिए, क्योंकि इन चीज़ों को अगर आप लिखते रहेंगे वीडियो के साथ में तो आपका एक तीर दो निशाना काम आपका फटाफट हो जाएगा, आपका ज़्यादा टाइम बर्बाद होगा नहीं। एंड इसके आगे के कंटेंट के साथ में हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।